नमस्कार अर्ग सब्डेट कु स्वागत करूछी माथोरी प्रतमे हेड्लाइन्स बलांगेर पाटनागड सोरा पड़ारे चांचलियो गोटिये परिबार रचो चणुक मृत्तु करणा अस्पस्ट हत्यास संदे हो घटनास तोलरे पोलीस रा तना खना मानव प्रेमिया दित्यो दास समरित्यु मामला हाई कोटरे स्टार्टस दाखल कला क्राइम रांचे हत्याने मिलीनी कोण से प्रमाना संता 26 रे परवर्ति सुनानी पुरुशतमपुर सुना वेबसाइंक ठारू लूट घटनार परदाफास साढ़े चो केजी सुना जबत कला पलिस दसा जण चोरो एपंग पांचे जण रिसीवर किरा सत्त उगालीले सुर पराचोई परे सुरंक बयान कहिले दलरे अंतर घ्यात्ती चोकू हारीला कॉंग्रेस पराचोई रो समेक्या है वो किन्तु नियाची बुनी आक्षान। दुबाईरे मैच्च जार्सुगणारे खेल, फाइनल मैच्च बैटिंग समरे पोलिस रचड़ाव। जण गिराफु दुई मोबाईल सत्ते इसोच्चा टंकावो एट्येम काड़ जबाण। राजिरे खसुछी करूना ग्राफ गता 24 खंटारे 12 सह कोडिये नुआ पजिटिव जिनहट्राव कराइंटा इंडों साता सह तीनी स्तानियों संक्रमना 570, पोनी पोंतरा मूंटा नेच्ची महाबरी। पिहारे मोधी में आचीक एंडिये को मिलीलास फस्ट बहुमत सहे 25 आसनरे वीजय वही संख्या गरिश्ठता हसल कला इंटिये। एवांगा जी कट्रक आईटी एटी कार्चुले उद्खाटन वीडियो कन्फरेंसिंग्रे उद्खाटन गरिवे प्रधान मत्री नारेंद्र मोधी। कि मुझळाती से नारेंसिंग्रे से ओधाटन से देंद्र मोधी। थ saben आईटी से नारेंसिंग्रे उद्खाटन गरिवेक आईटी नारेंसिंग्रेंसिंग्रे उद्खाटन गरिवेक Unter 대ります आधित्य दास म्रित्यु मामला फाइकोट्रे जबाब दाखलो कला क्राइम बरांच। आजी मानने वर हाइकोट जो डेट फिक्स कर थीले आजी तर अर्गुमेंट हो थीला से मानने वर हाइकोट आदेश नूसरे आजी तांकर गुम्मेंट आडवोकेट क्राइम ब्रांच रो सरकारी वखीले अर्गुमेंट थेला कोट आजी अजी तांकर स्टाट स्री पोर्ट रो अपन किले मनने वर है माननों प्रेमी आदित्या दास्षाम को शिमाने पाईपारी नाओ अप्टुटेर्स्टास रिपोर्ट को था जादी आपना पचेरीवे, मन्ने अबर कोडनुगु से माने कहिले, अप्टुटेर्स्टास रिपोर्ट जोटा, जी ए कंशन आयो, जो अधित्य बृत्तुमामालारो जो जी आयो चांती, से बर्तन सुधा COVID-19 दे तांकरो चिकिचि इमां डारेक्शन देले प्राइम राँचर आडबोकेंगु, जो जथा सिकर, आपना अशन्ता 26 तरीक वित्तरे, आमको से माने सत्य बाठा जरियारे, अपिटे बाध्य मारे, आमको अपिटे पिट्र कपी, आमको नकल को आमको प्रबाइड करीवे, इमां अशन्ता 26 एगा सुना जबत करीछी पलिस अक्टबर 12 तरिका बिलंबित राथी रे सुना बेबसाई सुरेंद्र नाथ नायकंको गरू सुना चोरी होई थला तमें गंजियां पलिस घटनार तदंत करी चाओ केची 501 ग्राम सुना चबत करीछे चोरी अफिच्यों करे 1044 एपंग 5000 जण रेसीवर को गिरफ करी पारे सपला होई ची पलिस इने दखनां चला डियाईचे सत्य प्रत भोई सचना देछांते शेटी से तांकर जो सुना दोकान र एबंग इची ग्राघकर सुना सब रोकी तिले जडियों से एक्जक्ली सेते वड़े कोही पार्न नथलीजी केते अमांट र सुना जाई तिले परे जहां मैं अकड़ना कलू मोर देन 5 किलो सुना जाई थिला तांकोटू तापरे एस्पिंग करा निर्दसक्र में एडिसिनल एस्पी ठाकूर पात्र तांकर आउटे टीम टे गठाना करते लिए SDPO पुरस्वत्यम पुर, IAC पुरस्वत्यम पुर, आमारा अन्याम डिश्टिकर तीजिकर बचा अफिसर मानांको नहीं गरी आउट सेमने सक्सेस्पुली ए बर्गलरी केस्टा डिटेट करी चंती एतिरे टोटाल बर्तवान 5 जन एरेश्ट ही चंती, 10 जन जो मने क्राइम करी चंती आउट पांक जन रिसीवर, आउट तांकटू 6.5 किलो सुना जबत करा हीची 4.64 लाख रूपीज जबत करा हीची आउट आमारा फरदर तदमत जरी रहीची आउट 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 पांक जरी पांक जरी बर्गलरी जो करी चंती सेतिरू कीची डिस्पोज अप कोटी करी चंती तब फरदर इंवेस्टिगेशन इस गोईगा आउट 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 बहुत भला डिटेक्शन आसन्तु नवजिट पकाईबा केंटर मंतरी प्रकास चाफण को प्रेस मेंट उपरें यह ज़्यादा नहीं है यह मैनिफैक्टरिंग हब बनना है तो ज़्यादा चाहिए हमारी हाँ आयाद ज़्यादा होता है निर्याद कम होती है आज तक निर्यात और उत्पादन बढ़ाने के लिए बहुत सारे प्रयास किये गए लेकिन उसमें ज़्यादा सफलता नहीं मिली आज मोदी सरकार ने ये फैसला किया कि दस उत्पादन के प्रमुक्षेत्रों में उत्पादन आधारित प्रोचाहन राशी याने प्रोड़क्षन लिंक्ड इंसेंटिव दिया जाएगा और कितना लगभग दो लाख करोड का ये उत्पादन भी बढ़ाएंगा निर्याद भी बढ़ाएगा और रोजगार भी बढ़ाएगा आत्म निर्बर भारत को साकार करने के दुरुष्टी से ये निर्णे महत्वका होगा एक मोबाईल और मेडिकल डिवाइसेस के बारे में पहले ही घोष्णा हो चुकी लेकिन आज का निर्णे दस ख्षेत्रों का इतना महत्वपूर्णा है कि लगभग दो लाक करोड दिवाली के मौके पर एक उद्द्योग ख्षेत्र को बहुत बड़ा तोफा और उससे देश का उत्पादन बढ़ेगा निर्याद बढ़ेगी रोजगार बढ़ेगा तो ये बहुत है इसके परिणाम भी आने लगे है मोबाइल की आने कंपनिया बाहर से भी आये देवडिया हैस कंपनियों को इसका लग मिलेगा इससे ग्लोबल चैंपियन तयार करने की कल्पना है और पियलाए हर साल उत्पादन बढ़ने पर और एक-एक साल के बाद वो बढ़ता जाएगा तो ये एक बहुत महतोपूर्ण है केवल मैं दस सेक्टर बताता हूँ फिर दूसरा विशय और दोनों विशय आर्थिक है समंधित तो Finance Minister when she is here आपके सवालों का जवाब भी वो देगी है तो इसमें अडवांस केमिस्ट्री सेल बैटरी है अठाहजार एक सो करोण रुपे यह एस्टिमेटेड एकस्पेंडीचर और पी एलाई है जो प्रोड़क्टिविटी लिंक बोनस मिलेगा चार परसेंट पाच परसेंट छे परसेंट तो यह डाइरेक्ट उत्पादन के बाद ही मिलेगा निवेश के बाद मिलेगा इलेक्ट्रोनिक और टेक्नोलाजी प्रोजेक्ट पांच हजार करोड रुपे आटो मुपाइल एन आटो कॉंपोनेंट्स 57 हजार करोड रुपे फर्मेसटिकल्स और ड्रग्स 15 हजार करोड रुपे टेलेक्वमें नेट्वकिंग 12 हजार करोड रुपे टेंट्स टाइल 10 हजार करोड रुपे, फूट प्रॉडक्स 10 हजार करोड रुपे सोलर फोल्ट nuts चार हजार पासो करोड रुपे ACs and LEDs 6200 करोड रुपे और Specialities still 6300 करोड रुपे कहने का मतलब है कि देश में उत्पादन बढ़े भारत उत्पादन का हब बने यहां से निर्याद बढ़े क्योंकि देश की मांग जितनी है वो तो उत्पादन होता लेकिन उससे ज़्यादा उत्पादन होगा तो बाहर जाएगा और सभी प्रकार की उत्पादन बढ़ेंगे तो निर्याद भी कम होती है आयाद कम होती है और उसके साथ साथ रोजगार बढ़ता है तो यह समाज के सभी वर्गों के और सभीक शेत्रों के फाइदे का एक बहुत आइतियासिक फैसला आज मोदी सरकार ने लिया है दूसरा जो निर्ने है वो है पब्लिक प्राइबेट पार्टनर्शिप आज तक जो फिजिकल इंफ्रास्ट्रॉक्टर से उसको वाइबिलिटी गैप फंडिंग मिलता था अब शोशल सेक्टर में भी मिलेगा तो उसके बारे में निर्मला जी बताएगी और फिर आपके सवालों का स्वागत है यौन झाज स्वाइब करिसरा तो लाफले कर्ण के वाइब लिताएगों आज लुडड किल्वी पकुलम शण थी कि आपके षितान चट प्राइब देतagain ट्रटना प्रेंत शूर्टलॉं पार्ट एंव्म पनट ढथिंटेटी मिलЕकृत्सक्षवेदा संभाएब प्रिंध आत्मनिर्बर्टा, ड्रक्तमपनिर्बर्ट टु फगिंग नीर्फ एंदिया विल बेपात गलोग वाल वाल वालुचेन, and three, ensuring that critical sunrise sectors get the necessary support from the government so that we are able to build an India which is strong enough to service its own domestic market but also making sure that we are able to link up with the global value chains. So the decision to have one more PLI, productivity-linked incentive-based scheme like the one which was earlier announced and it's already gone to a good start. You know that the PLI scheme which was announced had already addressed the good need which was prevailing of the telephone manufacturers, mobile phone manufacturers and so on. Therefore, keeping in mind, essentially to make sure that job creation happens, the selection of sectors have been determined on that basis. Job creation, sunrise sectors, looking at the GVC, getting India to link into the global value chain and above all, the larger umbrella principle that we have to have self-reliant India. So it also partly answers the question which is frequently asked. Does Atma Nirbarta mean inward-looking policy? Not at all. We are yet again proving that the policy that we are taking up, even in the PLI, the productivity-linked incentive through which we want manufacturers to come into India, is clearly to say we want to build on our strength but yet linked with the global value chains. So India should become a manufacturing hub. It has always been the call of our Honourable Prime Minister. Investment hub, you know, recently held this summit meeting with some of the best big investing funds, global investment funds. They have been meeting him, he addressed them. So this PLI is also aimed at getting more investment into the country. And the government is giving the financial support so that these financial incentives will make it attractive to produce in India and selection of sectors have been based on that. So if you were to look at it from the broad principle of Atma Nirbarta, pharma, pharmaceutical industry is one of the selected sector. White goods manufacturing, ACs, LED bulbs and things like that, even that is another. A third one is a specialized steel. India has enough capacity to produce in large integrated steel factories, good steel. But there are some specialized steel which we are inevitably importing. So when we give incentive for having a productivity linked incentive scheme for manufacturing of specialized steel, we expect that our need for specialized steel for producing such commodities which can be both addressing the demand which exists within the country and also aim at exporting such products which require specialized steel. So from the point of view of Atma Nirbarta, the selection of these sectors have been pharmaceutical, white goods manufacturing and specialized steel. But if you were to look at it from the global value chain through which we want our manufacturers to also get into the global value chain, Again, pharmaceutical which gets covered under the Atma Nirbarta is also one. Then you have the solar PV modules whose production we want to incentivize by giving the PLI. We also have the telecom and networking equipments for which we'll give PLI. And then more importantly, manufacturing of automobiles and automobile components. So if you're looking at getting into the GVC based arguments, these are the sectors which have been chosen for the PLI, which is going to get covered through this announcement. Labour intensive. Yes, we have used that measure also. Textiles and food get covered under that. So this package of the PLI covers 10 different sectors. And I'm glad to say, initiated of course by Neeti Aayog, Finance Ministry has worked together with these many ministries. Metis, heavy industries, pharmaceutical, telecom, textiles, food processing, new and renewable energy, DPIT, the industry's ministry, and also the Ministry of Steel. So the 10 different sectors chosen address the question of Atma Nirbarta, address the question of global value chain linkage, address the question of labour intensive sectors where we want jobs to be created and therefore investments to come in. Above all, sunrise sectors. Sunrise sectors in which India has grown into specializing. What are they? Thank you. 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 You nice you. Thank you, yes, sir. Thank you. Thank you. Thank you. You have not done a letzte fight. जर्मेर पुरे जबे, जेचे कंगरेसर किछिना, जेते तेमा अंतरगाती कमा करें, जेते प्रमेसर न पाइब, नभिल पत्नाए तारी इज़त रखिया पाएं, ता पतिया ना मेंटन करिया पाएं, नोट चालुची, एमेले मंत्रूं को कहिची जाई भशा, बांट अंतरगाती करिए ना जाई एटनाए पालेसर मुदेकेली खाली होट्टे नेश होईचिन तारी अरिवार समिख्या करिऊ पाणाए? आँ करिवार नीए, किटे परिचा काईचि, नेएचि, नेएचि ना नाए, यरिया को भुलीचिना नाए, किछी कामा करिचिनानी केंद्रमद्री प्रताप सणंगी तांकर 55 जितमा चल्मदिबस नियारा ठंगरे पढ़ाना करी चन्ते, सकले गारे थिपा सिब मंद्रों रे जडा विशेक करी पुझार चना करी थिले, परे गारे पिला मनांको मास्क वो फळ बांटी थिले, परे जगनात मंद्रों कुझाई बी साल रक्ततान सिपिर, ब्रुख्य रपन, मुख्य बधुर आस्रों मरे अन्ते वासी जिसुमानंको सहिता, केक काटी थिले मंत्री, अन्ते वासी सुख्य दुख्य बुझी बास सह, तांकु चोकलेट मध्य बांट अड़ा करी थिले पुनी खोली बत समलपूर जिला मुख्यो चिकी साल एकु गोवीट अस्पेटाल ने परिनोतो करा जाई थिला पड़रे मुख्यो चिकी साल एकु चारी भागा करी, ओईठा पली, धन कोवटा, गोविंद तोला, दूर्गा पली, आदी पीएच सी गुडि करे एहार बिभीन उनिट गुडिको काम करू थिला समलपुर जिलारे कोवीट घ्राफ दिनो-कुदीना खस्ती के सलरए चालू तिबा कोवीट अस्पेटाल को बन्ध करी बापाई निस्पती निया जाईच़्े जिलारे केबला बुर्ला भीमसार रे कोवीड अस्पिटाल चालू रहिपा, कोवीड पाइं ब्यभरूत सिलिंडर, वन्याने उपकरणा रोगिंक सेबा पाइं मोख्याची के साले रहिपा विद्यालयों बंद को नहीं प्रब्ला अस्पिटाल अनुगल जिला अठ्मलेक ब्लोक रेतिबा, कुदूंगा पंचाय तरा भगा मोठा प्राथमिक विद्यालयों को बंद करीबारा नोटिस आसे थेला जाकुने भगा मुटा ग्रामाबसी असंतस करीछोंते, उडिसा सरकान को निर्देस्त करीछोंते, जेव स्कूल रे कम चात्रों छात्री अधायन करीछोंते, से स्कूल को बंद करीबाको निर्देस्त द्याजाईतला गिंदु बर्तमान पिलामारे 500 किलमीटर दूररे थेबा विद्यालयों को पाठ्र पडिभाको जीबे, बाठ्रे जोंकल रास्ता ते बारू बन्यो जन्तो थे बारू, पिलांको पाठ्र पडिबारे बहु असुविधा देखा जीबापली, ग्रामाबसी बिरोत करीछोंते पुर्त विभाको पखिरू नावाड द्वारा अनुदान प्राप्तन उनेसे कोठी टंका बियो अट्र कलरे निलोकिरो मीत्र पूर्ठारे, बर्हंपूर परजियोंत 15 किलमीटर रास्तार उन्नती करोणा पाइस रान्यास्त कले केंट्र मंत्री प्रताप सनंकी, तवे साथ पुर्त विभाकर सहकरी चंतरी प्रफूलता सचोको देथिले, रास्ता समस्यों दुराहेपा सह, गौमना कमरार सुबिधा होई परिपवपली कोईच्चोंते, केंद्र मंत्री प्रताप सुलंगी समय सरी ची बुलेटिन कोईटिरों खुच्चों अधिका खबर पहें, देकुतां तो हर कसने वुच, नमस्कार